साथियों, कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाए का अब तक का अनुभव यही बताता है कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकाबले का बहुत बड़ा हत्यार है और दूसरा दिया रहा है, वैक्षिनेशन, हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुई है बहुत पहले वैक्षिन निर्मान पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था वैक्षिन पर रिसर्च के साथ साथ ही एप्रूबल प्रोसेशिस, सप्लाई चेन, डिस्टिबुशन, ट्रेइनिंग, आईटी सपोर्ट सिस्टिम, सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया इन तैयारियों का ही नतीजा था कि भारत ने इस साल सोला जनवरी से अपने नागरिकों को वैक्षिन देना शुरू कर दिया था ये देश के सभी नागरिकों का सामोहिक प्रयास और सामोहिक इच्छा शक्ती है कि आज भारत 141 करोड वैक्षिन डोज के अभुत पुर्व और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है आज भारत की वैस्क जनसंख्या मैं से 61% से जादा जनसंख्या को वैक्षिन की दोनों डोज लग चुकी है इसी तरह वैस्क जनसंख्या मैं से लगभग 90% लोगों को वैक्षिन की एक डोज लगाई जा चुकी है आज हर भारत्वासी इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे विस्तारित और कठीन बहुगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वेक्सिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टूरिजम के द्रश्टी से महत्वपुन राज्य जैसे गोवा, उत्राखन, हिमाचल जैसे राज्यों ने शत प्रतिशत सिंगल डोज वेक्सिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाओं में जब शत प्रतिशत वेक्सिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोष होता है यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वर्कर्स के डेडिकेशन और कमिटमेंट का और देश के सामान्य मानवी के अनुशासन और विज्ञान में उनके विश्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वेक्सिन और दुनिया की पहली डीने वेक्सिन भी शुरू होगी